एक ऐसा जीव जो 24 घंटे में केवल एक घंटे ही सोता है नमस्कार मैं शुरुतियंगद और आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में जिराफ मूल रूप से अफरिका में पाया जाने वाला जानवर है परंतु अब यह विश्व के लगभख सभी देशों में पाया जाता है कुछ देशों में इस जीव की आबादी घनी है और कुछ देशों में यह विलुपती की कगार पर पहुँच गया है और इसी के साथ कुछ ऐसी भी देश है जहां पर यह सिर्फ चिरिया घर की शोबा बढ़ा रहे हैं जिराफ दिन में कम नींद लेने वाले जानवरों में गिना जाता है उधारन के तौर पर जिराफ 24 घंटे में मातर एक घंटे के लिए ही सोते हैं क्या आप जानते हैं दुनिया में पाई जाने वाले सभी जानवरों में जिराफ एक मातर ऐसा जानवर है जिसकी गर्दन सबसे लंबी होती है जिराफ भी उटकी ही तरह कई दिनों तक बिना पानी पिये रह सकता है मादा जिराफ अपने बच्चे को खड़े होका ही जन्म देती है और बीबी जिराफ जन्म के मातर एक घंटे बाद ही उठकर चलने लगता है और मातर कुछ घंटे बाद ही दौरना भी शुरू कर देता है जिराफ अपनी लंबी तांगों के कारण 35 मील प्रते घंटा की रफतार से दौर सकते हैं परन्तु यह दौर छूटी दूरी की होती है क्या आप जानते हैं जिराफ का दिल 2 फिट लंबा होता है और वजन 20 पांड होता है यह बड़ा और मजबूत दिल हर मिनट 75 लीटर रक्त पंप करता है क्या आप जानते हैं जिराफ पानी में तैरना नहीं जानते इसलिए यह नदी नालों के बीच कम ही जाते हैं जिराफ के 50 प्रतीशत बच्चे जन्म लेने के 6 महीने के अंतराल में ही तेंदुआ, शेड, लोमडी, जंगली कुत्तो, आदी के शिकार हो जाते हैं एक स्वस्त नर जिराफ लगभग 18 फीट तक उचा हो सकता है और मादा जिराफ 14 फिट लंबी होती है जिराफ से जुरी रोतक तत्ते आपको कैसे लगे, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक और शेर करें अगर यह वीडियो आप हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को follow करें अगर यह वीडियो आप हमारे YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल को subscribe करना ना भूले धन्यवाद कर दो हमारे YouTube चारे साल मारे याद ‎जये करें लिट शेता याद ऐस more बबबब देख रहे हैं तो हमारे दीए